जहिंद यूपी स्कोलर्शिप का फॉर्म अब आवेदन होना स्टार्ट हो गया है देखिए फॉर्म तो स्टार्ट हो गया है आप आवेदन किसी साइबर कैफे से भी जाके करवा सकते हैं आप 20-50 देंगे तो जरूर आवेदन कर देगा लेकिन उसको बस 20 और 50 ही मतलब है जो का प्रयास करते हैं और बीना कुछ चीजों को कुछ पॉ Remote को सम्झे फॉर्म फिल करेंगे तो निश्चित तो पर फ्रीक्त हो जाएग़ैगा और जब आपका एक बार form reject हो गया तो correction करने का तो मौका मिलता है लेकिन correction करते करते इतना late हो जाता है कि तब तक budget ही खतम हो जाती है और scholarship नहीं मिल पाता इसलिए आज की इस वीडियो में मैं ये तो cover करूँगा है कि UPA scholarship का form भरते कैसे हैं बिना गलती के बिना mistake के चाहें आपको fresh form भरना हो चाहें आपको renewal करना हो दोनों चीजों को यहाँ पर explain करूँगा साथ में आपको point wise यहाँ पर यह भी बताते चलूँगा कि form भरने से पहले किन चीजों को आपको पहले से ध्यान में रखना है और form भरते समय किन चीजों को ध्यान में आपको रखना है तो चलिए वीडियो को start करते हैं without wasting time so students देखिए form भरने के लिए आपको सबसे पहले इस website पे आजाना है जो कि UP scholarship की official website है जो कि scholarship.up.gov.in है ठीक है तो यह google में आपको लिख करके search कर लेना है आप जैसे सर्च करेंगे आपको redirect हो करके इसी website पे भेज दिया जाएगा ठीक है तो सबसे पहले ये website पे आपको यहाँ पे आ जाना है इसके बाद यहाँ पे एक option आपको दिखाई दे रहा होगा student का ये ठीक है ठीक है वो सभी बच्चे यहाँ पे registration करेंगे और जो बच्चे form पहले पिछले वर्स में भर चुके हैं वो ऐसे सभी student यहाँ पे क्या करेंगे direct renewal login करेंगे ठीक है और registration होने के बाद जो नए बच्चे है वो fresh login करके अपने form को complete करेंगे ठीक है ये step होने वाले है form भरने से पहले कुछ चीजों को हम सबसे पहले समझ लेते हैं सबसे पहला तो आपको अपना आधार seeding status यहाँ से चेक कर लेना है ठीक है अपना आधार आप चेक कर लिजे कि आपके bank account से mapped है या नहीं ठीक है अगर आपका account mapped नहीं है यहीं आधार आपका seed नहीं हुआ है तो scholarship आपको नहीं मिलेगी ठीक है सबसे पहली point तो यही है आप समझ लेजे इसलिए आप account भले ही new खुलवाए हो है ना आपने भले अपना आधार number दिया हो लेकिन आधार seeding और mapping का काम क्या है उसके लिए अलग से आपको यहाँ पर authority देनी पड़ती है bank को वहाँ पर जाकर के form fill करना पड़ता है और जो है आप उनसे request करते हैं तब जाकर के आपके account को जो है map किया जाता है आधार के साथ ठीक है तो इसलिए आपको जाकर के यह bank पर आधार seeding कराने पड़ेगी अगर आप नहीं कराते हैं तो मतलब scholarship ना के बराबर मान के चलिए नहीं ही आएगा एक तरीके से ठीक है तो start करते हैं हम लोग सबसे पहले c st और general के लिए तीन categories के लिए यहाँ पर आपको यहाँ पर option देखने के लिए मिल जाएगा ठीक है इसके बाद से आपको यहाँ पर second option जो दिखेगा यह second option आपको OBC category के लिए यानि की आपको पिछडा वर्ग के लिए मिल जाएगा इसके बाद आपको तीसरी category जो यहाँ पर मिल जाएगी वो minority category की मिल जाएगी जो की fresh के लिए हो जाएगा ठीक है तो यह सारी categories आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल लेए तो अभी फिलाल आप देख रहे होंगे कि सिर्फ fresh दिखा रहा है इसका मतलब है कि fresh वाले students को यानि नए बच्चो को ही registration करना है बाकी जो renewal वाले बच्चे हैं वो direct login करके भी अपना form जो है directly आगे के process को complete कर सकते हैं complete form fill कर सकते हैं तो अभी फिलाल हमें करना है registration और हम लोग जो polytechnic BA, BSC या UN या BCOM वेगरा के छात्र हैं जो student हैं वो जो form भरेंगे वो post metric other than intermediate में भरेंगे किसमें post metric other than intermediate में जो कि यहाँ पर option दिख रहा है यह post metric other than intermediate को आपको select करना होगा जैसे हम मुझे general के लिए form भरना है तो मैं यही link पे click करूँगा यहाँ पे general पे मैं click कर ले रहा हूँ ठीक है इसके बाद क्या है यहाँ पे general पे click करने के बाद हमें यहाँ पे जो है देखिए साब साब लिखा हुआ है कि दसमोतर छातविती वसूल्क प्रतिपूर्ती उत्तर प्रदेश में अध्यनरत कच्छाई 11 और 12 के अतरिक्त छातर छात्रा और फ्रेश रिस्ट्रूरेंट के लिए online registration फार्म ठीक है इसमें देखिए आपको क्या-क्या details registration करने के लिए देने होंगे सबसे पहले तो आपको यहां से अपना जिला चैन कर लेना होगा तो फटा-फट से हम जिला चैन कर लेते हैं यहां से तो हमने जिला अपना चैन कर लिया गोरगपूर जिला है गोरगपूर जिला चुनने के बाद यहां से हमें अपनी सिच्छण संस्थान चुननी है सिच्छण संस्थान में हमें जैसे MP Polytechnic गोरकपूर चुनना है तो हम यहां से MP Polytechnic या आपका जो भी संस्था होगी जो भी आपके district के अंदर वो आप चुन लेंगे तो यहां से हमने अपना college चुन लिया, college चुनने के बाद यहां से वर्ग जाती या समू चुनना होगा जिसमें हम लोग सामान नया वर्ग चुनेंगे सामान नया वर्ग चुनने के बाद यहां से हमको अपना धर्म यहनी religion चुनना होगा तो religion में हम अपना यहां पर religion डाल देंगे हिंदू-Muslim जो भी आपका होगा वो यहां पर फिलाल हिंदू आ रहा है general category में तो हम हिंदू चैन कर लेंगे इसके बाद छात्र छात्रा का नाम जो है वो हम यहां पर इस box में fill करेंगे जो भी नाम होगा उसके बाद आपको अपना एक mobile number यहां पर देना होगा mobile number ध्यान दीजे यहां पर की आधार number से link जो mobile number होगा वही आपको यहां पर fill करना है उसके बाद high school उत्तिन करने का जो वर्स है वो आपको यहां पर fill करना है इसके बाद high school board जो भी है आपको वो यहां पर आपको fill करना है high school board यहाँ पे चुनने के बाद यहाँ पे आपको high school board का अनुक्रमांक यहाँ से fill करना होगा अब यहाँ पे दीखिए पहला box दिया हुआ है इसमें अगर आप fill करने का प्रयास करते हैं हो जाता है तो अच्छी बात है otherwise आप second वाले box में यहाँ पे fill कर सकते है अनुक्रमांक है न तो पहले वाले में पहले problem आता था इसलिए यहाँ पे दू बॉक्स आपको देखने के लिए मिल रहे है ठीक है इसके बाद यहाँ पे देखिए high school board में आपका ICSC, UP और CBSC इन तीनों में होगा तभी आपको scholarship मिलेगी ऐसा यहाँ पे mention किया गया है इस बा पास होना अनिवार है तभी scholarship जो है distribute किये जाएगी आम मिलेगी आपको ठीक है यह चीज़ का आपको यहाँ पे ध्यान रखना है तो यहाँ से अपना board चुन लेना है जैसे हमारा UP board है तो हम UP board चुन लेंगे इसके बाद दीखिए यहाँ पे जो problem आती है बच्चों को वह अ पारंको का होना चाहिए और password हम रख सकते हैं पहला R capital लखेंगे बाकी सभी letters यहाँ पे हम small लखेंगे उसके बाद इसी वर्स को डाल देंगे 23 या 2023 जो भी आपकी इच्छा वह आप फिल कर सकते हैं 23 और add the rate dollar में से कोई भी एक sign यूज़ कर लेंगे और इस तरीके से यह password आप फिल करेंगे यहाँ भी हैना हमने password फिल कर लिया है password फिल करने के बाद हमें यहाँ पे जो भी capture code दिया हुआ है वो capture code इस box में फिल करना होगा और इस box में फिल करने के बाद हम generate OTP पे click करेंगे तो जैसा कि आप screen पे देख पा रहे हैं हमने सारे details फिल कर लिये हैं सारे details फिल करने के बाद यहाँ पे हम generate OTP पे click करेंगे generate OTP पे click करने के बाद आपका जो भी आधार से link mobile number होगा उस पे OTP जाएगा जो कि आपको यहाँ पे OTP को फिल करना पड़ेगा OTP फिल करने के बाद आपको यहाँ पे CAPTCHA code फिल करना है जो कि यहाँ पे दिख रहा है इस CAPTCHA code को इस box में फिल करना है और उसके बाद हम यहाँ पे submit OTP and proceed registration पे click करना है तो हमें जो OTP और CAPTCHA प्राप्थ हुआ है वो हमने फिल कर लिया और उसके बाद हम यहाँ पे submit OTP and proceed registration पे click करने के बाद OTP फिल करने के बाद and proceed for registration पे करने के बाद आपको अपने registration details मिल जाएंगे उन registration details को collect करके और then आप यहाँ पे आगे बढ़ेंगे है ना यहीं कि उसको print करके रख लेंगे screen sort लेंगे future reference के लिए और या फिर आप उसको note करके उसके registration number को और अपने password को रख लेंगे ठीक है अब यहाँ पे जो बच्चे renewal करना चाहते हैं वो यहाँ से direct क्लिक करके जा सकते हैं या फिर यहाँ से student पे क्लिक करेंगे और आप renewal पे क्लिक कर लेंगे यहाँ पे जो बच्चे renewal का form भर रहें जिसे पोस्ट सब्सक्राइब करेंगे तो यहाँ पर सबसे पहले आपको password हो सकता याद हो या फिर याद भी हो तो हो सकता एक्सेप्ट ना करें इसलिए आप अपना password reset कर लेंगे यहाँ पर ठीक है जो बच्चे 2022 थे इसमें first year में थे यहाँ पिछले साल वह नवीन यहाँ से फ्रेस कर लेंगे और अपने details भर के और यहाँ से अपना password reset कर लेंगे और यहाँ पर आपको पहले registration number देना होगा सबसे पहले उसके बाद आपको अपना जनमतिजी याई date of birth देना होगा high school का board का detail देना होगा high school उत्रिण करने का वर्स देना होगा और यहाँ से आपको अपना high school का roll number फिल करना होगा capture code आपको जो दिया हुआ है यह आपको इस box में फिल करना है और उसके बा है form को उन दोनों में बहुत जादा फरक नहीं है form के complete करने में लगबग लगबग same process ही है तो यहाँ पर अगला जो process होगा registration के बाद अब आपको login करना होगा तो आप fresh login पर जाएंगे और fresh login के बात जाने के बाद यहाँ पर post metric other than inter student login पर क्लिक करेंगे यहाँ पर आपको क्ल code देना होगा और यहाँ पर आपको अपना capture code जो दिया हुआ यह फिल करना होगा और फिल करने के बाद आपको submit बटन पर क्लिक करना होगा so students इस प्रकार से registration करने के बाद से आप आगे के process को complete करेंगे एक चीज मैं आप सभी को बता दू कि registration अगर 2023 के लिए बात करें तो start हो चुका है अभी मैं registration page पेश पे शलना हूँ और आपको दिखाता हूँ so students जैसा कि आप सभी देख पा रहे हैं कि आप सभी के 2023 और 2024 के लिए UP scholarship की website पे registration तो start हो गया है बट इसके आगे का जो login के बाद process है ठीक है वो यहाँ पर अभी start नहीं हुआ है और इसलिए जब OTP and यहाँ पे OTP fill करने and proceed for registration पे आप click करेंगे तो वहाँ हो सकता है कि आपको registration number भी अभी ना allowed करें कुछ बच्चों को हो जा रहा है कुछ को अभी ज़ादतर को नहीं हो पा रहा है या आगे के steps में नहीं बढ़ रहा है ठीक है तो form अभी complete कह सकते हैं कि complete form अभी नहीं open हुआ है पार्सियल open है जिसमें आप अभी registration कर सकते हो जैसे ही complete form आएगा आपके साथ मैं एक और video share करूँगा जिसमें complete information आपके साथ share करूँगा कि कैसे आप सभी 2023-24 का form फिल कर सकते हो है ना तब तक के लिए आप सभी आप अपने bank account को आधार से map करवा लिजे आधार card में और आपके high school के details में कोई difference है तो उसको सही करवा लिजे यदि आपका income certificate नहीं है तो income certificate आप अपने नाम से बनवा लिजे क्योंकि हो सकता है कि आपके father के आप दो से ज़्यादा भाई बेहन हो और सभी scholarship के लिए apply करें ऐसे में एक अगर आप income certificate लाते हैं तो वो duplicate होकर reject हो जाता है college वाले भले ही कहें कि आप father का income certificate लगाईए बट income certificate आप अपना लगाएंगे तो ही pass होगा otherwise उसके वज़े से भी reject हो जाएगा caste certificate में भी same process है और income का मैं बता दूँ income में पूरी family के income details फिल होते हैं ऐसा नहीं है कि अगर पापा के नाम से बनेगा तो आपके income की details नहीं डलेगी या आपके नाम से बनेगा तो father के details नहीं डलेगी पूरी family की जो income होती yearly उसके अधार पे आपका income certificate बनता है इसलिए family के किसी भी member के नाम से income certificate बन सकता है और वो valid भी होता है है ना तो ये correct information है इसलिए आपको अपने नाम से documents सभी जो है बनवाने चाहिए ताकि आपका form reject ना होड़ so students इस video में point to point सारी चीजे आपकी UP scholarship से related हर एक चीजे cover की गई है और मुझे उमीद है कि आपको इस video को देखने के बाद form भरने में कोई भी दिक्कत नहीं आएगी और ना ही आपका form reject होने वाला है और 100% आपको scholarship मिलेगी अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को like करिएगा और अपने दोस्तों के साथ share जरूर करिएगा और चैनल पर नहीं हो तो चैनल को subscribe कर लिजेगा यदि आप polytechnic first semester के student हैं तो daily live classes के साथ हमारे साथ जुड सकते हैं जोकि free of cost live classes हमारे यूट्यूब चैनल सुनूसर classes पे आप सभी को provide कराए जा रहे हैं मिलेगे किसी यन्रे वीडियो लाइफ शिन के साथ तब तक के लिए जैहिंद वंदे मातरम आप सभी स्वास्त रहें मस्त रहें